Very very good evening to all of you. तो आज आप सभी स्टूडेंट के साथ में जुड़ करके वापस अच्छा लग रहा है और आपने फिर से भारी मात्रा में आप macroeconomics पे मेरे साथ में जुड़े हो। बहुत पीछे जो हमने माइक्रो इकोनॉमिक्स में जो आपका भरोसा मेरे ऊपर था, उस पर जो हमने काम किया, वही भरोसा आपने फिर से मुझको माइक्रो macroeconomics पर आपने दिखाया है। उम्मीद करते हैं कि माइक्रो इकोनॉमिक्स का एग्जाम आपका जिस तरीके से गया था, वही कोशिश, वही एफर्ट, और लेकिन इस बार आपका सिलेबस कुछ ज्यादा ही इंटरेस्टिंग है, वो है macroeconomics और नेशनल इनकम और MPC APC determination of income. ये न्यूमेरिकल के साथ में इस सब्जेक्ट को और भी इंटरेस्टिंग बना देता है और न्यूमेरिकल आने की वजह से आपके मार्क्स की जो है श्योरिटी और बढ़ा देता है, क्योंकि मार्क्स के कहीं से कटने की कोई चांसेस फिर नहीं रह जाते हैं अगर आपको न्यूमेरिकल सही जाता है तो। तो thank you, thank you so much सबसे पहले सभी बच्चों को जो वापस दोबारा से macroeconomics में आपने अपना भरोसा मुझ पर दिखाया और बड़ी संख्या में, भारी मात्रा में बच्चे जो है वो इस प्लेटफॉर्म पे जुड़े और आपकी संख्या को देखते हुए जिस बड़ी संख्या में आप जुड़े हैं, भारत के जो है सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म आप जो है इसको अब आपने कहीं ना कहीं इसको आप बना दिया है। तो thank you, thank you so much again. तो बात करते हैं आज हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं macroeconomics में। बहुत सारे आपके सवाल हैं कि सर सिलेबस क्या है, किस पैटर्न पे चलेगा, टाइम टेबल इसका क्या रहने वाला है। ये बहुत सारी बातें जो हैं आपके माइंड में हैं। आज सबसे पहले हम इन्हीं चीजों पर डिस्कस करते हैं, इन बातों को चर्चा में लेकर के आते हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं हम आपका सिलेबस। तो डियर स्टूडेंट, macroeconomics का सिलेबस आपका बड़ा सिलेबस है, क्योंकि आपका जो सिलेबस आपको जहां पर गलतफहमी आपके मन में आ सकता है कि सिलेबस को है ना बहुत ही, ही छोटे तौर पर आपको दिखाया गया है, लेकिन ऐसा है नहीं। मैं एक उदाहरण की तरह आपको समझाता हूं। यहां पर क्या दिखाया है आपके पास में, यहां पर बस आपको ये शो करा है मेजरमेंट ऑफ नेशनल इनकम। अब मेजरमेंट ऑफ नेशनल इनकम जो आपने पीछे पढ़ा था, जो आपने पहले पढ़ा है नेशनल इनकम, जो आपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा था, वहां पर तो आपके पास में एक क्लोज इकोनॉमी मॉडल थी जहां पर सिर्फ गवर्नमेंट और हाउस होल्ड दो ही सेक्टर वहां पर हम काम कर रहे थे, गवर्नमेंट को और हम यहां पर इंपोर्ट और एक्सपोर्ट फॉरेनर को, दो एक मॉडल को हमने रखा ही नहीं था, सिर्फ और सिर्फ हाउस होल्ड और एक फर्म, दो ही सेक्टर वहां पर काम कर रही थी। वहां पर भी आपको पढ़ने को मेजरमेंट ऑफ नेशनल इनकम में आपको सबसे पहले आपको वहां पर इनकम मेथड से आपको नेशनल इनकम कैलकुलेट करना पड़ा, आपको एक्सपेंडिचर मेथड से नेशनल इनकम कैलकुलेट करना पड़ा, आपको वैल्यू एडिशन मेथड से नेशनल इनकम को कैलकुलेट करना पड़ गया, और इसके साथ साथ आपको प्राइवेट इनकम कैलकुलेट करना पड़ेगा, आपको जो है पर्सनल इनकम कैलकुलेट करना पड़ेगा, आपको पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम कैलकुलेट करना पड़ेगा, आपको नेशनल डिस्पोजेबल इनकम कैलकुलेट करना पड़ेगा, या प्राइवेट इनकम से आपको जो है नेशनल इनकम के पास में जाना पड़ेगा, या पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम से आपको वापस नेशनल इनकम पर जाना पड़ेगा। तो मेजरमेंट में सिर्फ यहां पर लिखा गया है मेजरमेंट ऑफ नेशनल इनकम, इतना छोटा सा सिर्फ तीन शब्द में इसको खत्म किया है आपके सिलेबस में, लेकिन इसको पढ़ने में ही आपका जो है एक महीना आपका प्लस चला जाएगा। इसमें आपके पास में जो है इसकी थ्योरी को आपको पकड़ना पड़ेगा। लेकिन नेशनल इनकम के न्यूमेरिकल्स की जब आप प्रैक्टिस की बात करते हैं, पेपर में तो आएगा ही आएगा न्यूमेरिकल, लेकिन जब प्रैक्टिस की बात करते हैं तो बच्चे के लिए यहां पर बहुत बड़ी समस्या खड़ी होती है, क्योंकि स्टूडेंट फॉर्मूला कुछ इस तरीके को देखने को उसको बार-बार मिलेगा। देखिएगा नेशनल इनकम में सिर्फ एक ही चीज नहीं है, एक ही चीज नहीं है, मैं उदाहरण के तौर पर समझाता हूं आपको। सिर्फ यहां पर आपके पास में ऐसा नहीं है कि आपका जीडीपी हो गया बात खत्म। जीडीपी भी आपकी दो तरीके की होती है, एट एमपी जीडीपी अगर बोल दिया है तो एट एफसी। तो कहीं ना कहीं आपको यहां पर market price and factor cost के बारे में भी हमें पहले समझना है। इसके साथ साथ में आपके पास में आ गया एनडीपी एट एफसी। अब सिर्फ एनडीपी नहीं है, अब आपके पास में एनडीपी एट आपके पास में एमपी है। इसके साथ साथ में आपके पास में आ गया एनएनपी आपके पास में एट एफसी, और आपके पास में एनएनपी एट एमपी। और इसी तरीके से आपके पास में सिर्फ जीडीपी ही नहीं है, आपके पास में जीएनपी आ गया एट एफसी एंड आपके पास में जीएनपी आपके पास में आ गया। आसान सी बातें हैं, चीजों को समझ लेंगे तो ये सारी चीजें कुछ भी नहीं है। अब इन सबका अपना अपना एक फॉर्मूला होता है और कोई फॉर्मूला सर्टेन नहीं है, कुछ फॉर्मूला कोई फॉर्मूला फिक्स नहीं है। समस्या ये है क्योंकि वो क्या दे रहा है और क्या पूछ रहा है उसके हिसाब से फॉर्मूला मॉडिफाई होगा। तो जब तक आपकी थ्योरी पे पकड़ नहीं होगी, आप इन बातों को समझ नहीं पाएंगे, तो आप ये नहीं समझ पाएंगे कि वो पूछ क्या रहा है, आप ये नहीं समझ पाएंगे कि आपको निकालना कैसे है और फॉर्मूला बनाना कैसे है। तो हम यहां पर कोई फॉर्मूला लर्न नहीं करने वाले हैं, मैं फॉर्मूला आपको बनाना सिखाऊंगा। इसके बाद आपको जो है आपको यहां पर एनएफआईए के बारे में अच्छे से आपको समझना होगा। आपको बहुत सारी बातें हैं नेशनल इनकम के अंदर, और ओपन इकोनॉमी मॉडल कैसी होती है। आपने सर्कुलर फ्लो ट्वेल्थ में पढ़ा था, क्लोज इकोनॉमी मॉडल में पढ़ा था आपने, यहां पर आपको ओपन इकोनॉमी मॉडल के अंदर इस चीज को पढ़ना है। तो मैं आज बात आपके सिलेबस की कर रहा हूं, तो सिलेबस में आपको समझना है कि सिलेबस में क्या-क्या चीजें कितनी डिटेल में पढ़नी है। और इसके साथ साथ आपको क्या लगता है कि ये दो चार सवाल, ये इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है कि जहां पे दस सवाल प्रैक्टिस करा और एक ही फॉर्मेट पे चला और कहानी खत्म हो गई है। हर सवाल दूसरे से अलग होगा। कम से कम हमें जो है नेशनल इनकम के 50 प्लस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस मुझे करवानी होगी क्लासेस के अंदर। 50 क्वेश्चन आपको देना पड़ेगा घर के लिए, तब जाकर के इस पे कमांड आएगा।
इसके साथ साथ हाँ थ्योरी का भी रोल है, ग्राफ का भी रोल है। अगर आप यहाँ पर जो है आपका पास में जो है नॉमिनल एंड रियल इनकम के बारे में समझना होगा कि कई बार हमारा नेशनल इनकम इकोनॉमिक ग्रोथ को जो है गलत तरीके से रिप्रेजेंट करता है। उसी बात को समझने के लिए आपके दो टॉपिक डाले हैं, nominal and real income. Limitation of the GDP concept, वही मैं बात जो कह रहा हूं ना, लिमिटेशन ऑफ जीडीपी कंसेप्ट जो आपने पहले नहीं पढ़ा कि जीडीपी कई बार जीडीपी बढ़ने का मतलब लोग समझते हैं कि वो देश तरक्की कर रहा है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जीडीपी के बढ़ते हुए भी देश तरक्की नहीं कर रहा होता है। तो ये कुछ लिमिटेशन क्या हो सकती हैं, ये डिटेल में इन बातों पे हम चर्चा करेंगे। उसके बाद हमारे पास में डिटर्मिनेशन ऑफ जीडीपी, मतलब नेशनल इनकम के आपके पास में क्या जो है डिटर्मिनेंट होते हैं। तो आपके पास में एक्चुअल पोटेंशियल जीडीपी क्या होता है, एग्रीगेट एक्सपेंडिचर आपका क्या होता है, और यहां पर आपको एपीएस, एमपीसी और एपीसी के बारे में पढ़ना पड़ेगा। Relationship between APS and MPS, clear है जी। और एमपीसी और आपके पास में एमपीएस हो गया, एपीसी आपके पास में हो गया, और इस तरीके की इसके बीच में आपके पास में क्या रिलेशंस होते हैं, उस रिलेशन को आपको सम, आपको उस रिलेशन को यहां पर देखना पड़ेगा। और यहां पर आपके ऑटोनोमस एक्सपेंडिचर क्या होता है, इस बात को समझना होगा। कंसेप्ट ऑफ मल्टीप्लायर, इसके ऊपर पक्का पक्का सवाल आपके एग्जाम में आता है। इन बातों पे आपको जोर देना है, इन बातों को आपको समझना है। यहां पर ग्राफ भी है और थ्योरी भी है। जैसे नेशनल इनकम में एक बात कह दिया उसने, calculation of national income, measurement of national income, यहीं पर बातें खत्म नहीं होंगी डियर। इसमें भी बहुत, इसके अंदर भी हर एक चीज के ऊपर एक एक चैप्टर बना हुआ है, सब चीजों के ऊपर चैप्टर बना हुआ है। अगर आप बात कर रहे हैं यहां पर सिर्फ और सिर्फ नेशनल इनकम, आपको सब कुछ नेशनल इनकम के नाम से ही होगा, लेकिन चैप्टर उसके अलग अलग हैं। इन एन ओपन इकोनॉमी, ठीक है ना, विद गवर्नमेंट, फिस्कल पॉलिसी क्या है, आपके पास में impact of change in government expenditure and taxes and net export function, ये सारी चीजें एक बिल्कुल देखिए यहां का बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि माइक्रो इकोनॉमिक्स में बच्चे के मन में कई बार सवाल आ जाता है कि सर हम पढ़ रहे हैं तो हमें कहां फायदा पहुंचाएगा, बट macro economics को पढ़ करके आपके सवाल को जवाब मिल जाएगा। हर एक आपका क्वेश्चन आपके बिल्कुल प्रैक्टिकल लाइफ और रिलेटेड लाइफ से रिलेटेड होगा, इकोनॉमी से रिलेटेड होगा, देश की तरक्की से संबंधित होगा, बैंकिंग स्ट्रक्चर के ऊपर आपके पास में क्वेश्चंस होंगे, आपके पास में मल्टीप्लायर क्या होता है उसको समझेंगे तो आपका माइंड बहुत डेवलप हो जाएगा। इकोनॉमी को सोचने का पॉइंट ऑफ व्यू अगर किसी में कहीं से आता है, अर्थव्यवस्था पे कोई बहस या चर्चा कर सकता है सिर्फ वही जिसको macro economics की नॉलेज है, वो एक अर्थव्यवस्था पे, वो एक इकोनॉमी पर डिस्कशन कर सकता है, वो हर एक एक्टिविटी को समझ सकता है। तो आपकी समझ में भी आपके इजाफा करेगा काफी। मैं उस पर्पज से भी पढ़ाऊंगा और प्लस मैं आपके सिलेबस को भी कवर करेंगे। सिलेबस में है ही इसलिए ताकि आप अपनी इकोनॉमी को समझ पाए।
Money in a modern economy, आप मनी के बारे में समझेंगे, मनी के आप कंसेप्ट के बारे में समझेंगे, लिक्विडिटी प्रेफरेंसेस क्या होता है, क्वांटिटेटिव थ्योरी ऑफ मनी क्या होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है, मनी सप्लाई, क्रेडिट क्रिएशन क्या होता है, मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है। नाम डाल दिया सिर्फ मॉनेटरी पॉलिसी, लेकिन मॉनेटरी पॉलिसी के लिए पूरा आपको आरबीआई पढ़ना पड़ेगा और आरबीआई के अंदर आपको उसके सारे के सारे फंक्शन पढ़ने पड़ेंगे। आपको इसके अंदर सीआरआर पढ़ना पड़ेगा, एसएलआर पढ़ना पड़ेगा, आपके पास में इसके अंदर आपके पास में मार्जिनल रिक्वायरमेंट पढ़ना पड़ेगा, आपके पास में आपको, आपको इक्विटी एंड डिबेंचर्स आपको पढ़ना पड़ेगा, आपको ओपन मार्केट ऑपरेशन पढ़ना पड़ेगा, आपको ये बहुत सारी चीजें हैं। सिर्फ मॉनेटरी पॉलिसी डाला हुआ है, लेकिन पूरा का पूरा आपको यहां पर दो तीन चैप्टर आपको यहां पर कवर करना है। क्लियर है जी? क्लियर है ये? ये समझ में आ गया आपको? और ये कुछ आपके पास में क्या है, सिलेबस है। अब इस सिलेबस के लिए जो है, आ, आपके पास में कब से हम इन क्लासेस को स्टार्ट करने जा रहे हैं। सबसे पहले आप लोग में से, आ, काफी भारी मात्रा में बच्चे पेड कोर्सेज के अंदर अब आ चुके हैं। अब पेड कोर्सेज में बच्चे आ चुके हैं, कुछ स्टूडेंट अभी, आ, नहीं आए हैं क्योंकि उनके पास में इस बात की अवेयरनेस नहीं है, नॉलेज नहीं है, जो पहले से एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं। तो आप उन बच्चों को इन्फॉर्म कीजिए कि अब यहां पर आज सिलेबस मैं इंट्रोड्यूस कर रहा हूं। अब अगले क्लासेस, जैसे कि जो भी इंफॉर्मेशन है आपके पास में, अगले क्लास का टाइम टेबल मैं अभी आपके पास में बच्चे एनरोल्ड हो चुके हैं, ये पेड कोर्सेज में भी क्लासेस जा रही हैं आपकी, तो बच्चे जो हैं वो एनरोल्ड हो चुके हैं। आपके कंटेंट के अंदर आपका मैं macro economics का टाइम टेबल, चैप्टर और सब कुछ डालने जा रहा हूं, जिससे को कि मैं आपका जो है एक सौ दो दिन के अंदर क्लासेस आपकी अब स्टार्ट हो जाएगी, फर्स्ट टॉपिक हमारा स्टार्ट हो जाएगा। और आपके मन में कोई डिस्कशन है, अभी तो एग्जाम खत्म भी नहीं हुआ है, कह रहे हैं एग्जाम खत्म भी नहीं हुआ, अब एक एग्जाम आपका रहता है। हाँ, मैं आपका जो एग्जाम अभी है, शायद वो, आ, मुझे एग्जैक्ट डेट पता नहीं, शायद सात तारीख या तीन तारीख जनवरी को है। उससे पहले मैं आपका जो है फाइव डेज या फोर डेज का मैं आपको बीच में एक, आ, उस टाइम देखेंगे क्या है, दो तीन दिन पहले आपको गैप दे दूंगा ताकि आप उसकी पढ़ाई कर लें। लेकिन मेरे पास में भी क्या है कि सिलेबस को अगर मैं अभी से नहीं चलाऊंगा टाइमली तो फिर उसका कोई फायदा नहीं है। सिलेबस आपका कम से कम मेरा मानना है बीस दिन पहले, पच्चीस दिन पहले आपका खत्म होना चाहिए। बीस दिन पहले अगर आपका सिलेबस कवर कर पाया तो लास्ट क्लास में आपने क्या देखा माइक्रो में, जो आपने डाउट पूछा लास्ट क्लास में, जो आपने न्यूमेरिकल से सवाल आपने पूछे, वो आपको कितना हेल्प कर गए। तो आपके डाउट्स जो आप पूछते हो, जो आपके कुछ क्लियर होते हैं जो क्लासेस में, उससे आपका एग्जाम में लास्ट मोमेंट में कितना आपको हेल्प मिलता है। तो मैं चाहता हूं कि पच्चीस दिन बीस दिन आपका रिविजन क्लासेस चले, आपके डाउट क्लासेस चले, उसके हिसाब से सिलेबस तो मुझे टाइम से स्टार्ट करना जरूरी भी है। और आपका ऑलमोस्ट पेपर, मेन पेपर सारे के सारे आपके खत्म हो चुके हैं और लास्ट सेमेस्टर पे कोई भी रिस्क मैं नहीं लेना चाहता हूं। सिक्स सेमेस्टर है आपका, क्लियर है? स्टूडेंट मुझसे पूछ रहे हैं कि सर, गवर्नमेंट जॉब की क्लासेस और कैट की क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी।
तो डियर स्टूडेंट, मैं अभी एक वीडियो भी मैंने शेयर किया था आज, और यूट्यूब पे जाइएगा, एक वीडियो में एक बिग अनाउंसमेंट के साथ में मैंने यहाँ पर लगा दिया है, या फिर अभी थोड़ी देर में वो अपडेट हो जाएगी। जो जो नई वैकेंसीज एक लाख प्लस वैकेंसी या दो साल में तीन लाख प्लस वैकेंसी जो सरकारी नौकरी की आ रही है, वो कैलेंडर मैंने वहां पे शेयर करा है, और वो कब का वैकेंसी कैसे देखते हैं, गवर्नमेंट जॉब की साइट कौन सी है, वो सब बातें मैंने चर्चा में लेकर के आया हूं, उसको आप एक बार देखिएगा और उसकी भी शुरुआत आप साइड बाय साइड कर दीजिएगा, क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चे बहुत लेट हो चुके हैं। इवन मैं मानता हूं कि अब आप ग्रेजुएट हो गए हो, लेकिन अभी तक आपने अपने फ्यूचर के बारे में ठीक से प्लान नहीं कर पाए। बहुत सारे बच्चे के फ्यूचर के अंदर जो है हमें किस फील्ड में जाना है, जिन्होंने प्लान कर लिया बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं करा उसके लिए सोचने का समय यही समय है आपके पास में। कह रहे हैं सर बुक्स और टेन ईयर बता देना। डियर स्टूडेंट देखिए शुभम, क्या होता है कि बुक्स के अंदर है ना पांच छह राइटर्स की बुक होती है। अब मैं आपसे पांच बुक, पांच छह अलग अलग राइटर्स की बुक होती है, और इसमें क्या होता है कि एक बुक ऐसा है जिसके अंदर कोई एक टॉपिक बहुत अच्छे से दिया हुआ है और दूसरे टॉपिक भी दिया हुआ है, लेकिन उसमें उतना मजा नहीं है, तो उसके लिए दूसरी बुक पे कोई दूसरा टॉपिक अच्छे से दिया हुआ है। अब पांच बुक में आपके चार मिनट में कवर करता हूं, तो मैं पांचों बुक आपको रिकमेंडेड नहीं कर सकता हूं। तो मैं क्या करूंगा कि मैं उन पांचों बुक मेरे पास में, तो उसमें से बेस्ट बेस्ट कंटेंट निकाल कर करके आपके पीडीएफ बना कर करके मैं एक सिंगल चीजें, ताकि आपके लिए चीजें आसान हो जाए। आप क्यों कोर्स बाय कर रहे हो? इसलिए तो कर रहे हो कि आपका टाइम बचे, चीजें आपको इजिली आपके पास में इस चीज का एक्सेस हो। तो पीडीएफ बना करके जो मैं पीडीएफ दूंगा, सिर्फ और सिर्फ आपको इसी पीडीएफ को पढ़ना है, इसके अलावा अभी आपको फिलहाल कुछ भी नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। वो सफिशिएंट आपके एग्जाम के लिए रहने वाला है, मैं कुछ भी नहीं छोड़ूंगा, मैं सब कुछ कवर करके चलूंगा जब भी मैं टाइम पर कोर्स आपका स्टार्ट कर रहा हूं। क्लियर है जी? अभी कोई टेन ईयर मत लीजिएगा, अभी फिलहाल मैं आपको अपने नोट्स, अपने न्यूमेरिकल सब कुछ मेरे पास अपना है, मैं अभी आपको उससे पढ़ाऊंगा, ठीक है जी। अब कोई डाउट्स किसी स्टूडेंट का कोई क्वारी है तो पूछिए। अक्षय, एक बार एग्जाम है क्या आपका? एग्जाम कब है? कार्तिक, बिल्कुल क्लासेस होगी उसके लिए ना, क्योंकि मैं ये मैक्रो के आ, बैच में हूं, तो मैं फिर कैट के ऊपर ज्यादा बात मैं यहाँ पर अभी नहीं करूंगा। उसमें आप हैं कार्तिक, तो मैं उसको भी कल जो है उसमें आकर के मैं उसके ऊपर बात करता हूं, ठीक है ना। कैट के ऊपर मैं कल क्लासेस लेकर के आ रहा हूं, कैट और गवर्नमेंट जॉब प्लस मैं जो चला रहा हूं।
मैं अभी ऑल्टरनेटिव क्लासेस होंगी, रेगुलर क्लासेस नहीं होंगी, ठीक है, क्योंकि रेगुलर क्लासेस का फायदा इतना नहीं रहता है बच्चों को। रेगुलर अब मैंने रेगुलर पढ़ा दिया, बट आप वीडियो को नोट्स कब बनाएंगे, खुद कब पढ़ेंगे, ये बताइए। एक दिन पढ़ाया, अगले दिन तो कम से कम आप उसको टाइम दे सकते हैं, इसलिए आपकी क्लासेस ऑल्टरनेट डेज बेसिस पे चलेंगे। तो अगर मैं सप्ताह में तीन क्लासेस ले रहा हूं तो आपको किसी भी चीज का कोई भी हार्म नहीं पहुंच रहा है। हाँ जी, शिवदास भी पब्लिश होगी, इसलिए मैंने अभी कोई टेन ईयर नहीं बोला, क्योंकि अगर अभी आप टेन ईयर ले लेते हैं तो वो आपको पुराना वाला टेन ईयर मिल जाएगा, और उसको मैं अपडेटेशन अभी अपडेट पे मैंने डाला हुआ है, तो प्रिंटिंग में एक डेढ़ महीना लग जाएगा, एक महीना लग जाएगा, तो वो प्रिंटिंग में आपके आ जाएगा। तब मैं आपको बता दूंगा कि आप मैक्रो की, आप शिवदास की ले लीजिएगा। और इस बार लैंग्वेज को थोड़ा आसान रखेंगे और उसके कवर पेज पर आपको मेरी फोटो भी आपको दिख जाएगी। हाँ, macro economics का जो ऑफर अभी आपका चल रहा है, आज जो चल रहा है आपका, इसका फायदा मैंने आपको पहले ही कमिटमेंट करा था कि macro economics का जो है, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, जो मेरे एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं, उनको इसका बेनिफिट जरूर मिलेगा। और अपने प्रॉमिस को मैं निभाते हुए आज मैं नौ सौ निन्यानवे का कह रहा था, ये फिर भी मेरे मन में आया चलो इसको थोड़ा सा और कम किया जाए, तो वहां से मैंने इसको और जो है दो सौ रुपए के आसपास और मैं उसको डाउन लेकर के आया हूं। तो मतलब कि सिर्फ सात सौ निन्यानवे रुपए में ही आप मान के चलिए आपका पेपर आपका मई में है, तो आपको पांच से छह महीने अगर आपको सात सौ रुपए में आपको पढ़ाया जा रहा है तो सौ रुपए महीना आपसे लिया जा रहा है बस। तो इतने मिनिमम फीस में मैं लॉन्च कर दिया। भाई इसको मिस मत कीजिएगा, ये ऐसा नहीं है कि ऐसा ही रहेगा, एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स के लिए है। अभी जिन बच्चों को अभी ऑफर चल रहा है इसमें अपने आप को आप एनरोल कर लें आज रात को बारह बजे से पहले। सब कुछ मेरे कंट्रोल में नहीं होता है, पूरी टीम होती है पीछे और भी पूरा मैनेजमेंट होता है, और वो डिसीजन लेकर के कोर्स को वापस पंद्रह सौ रुपये लेकर चले जाएंगे। फिर आ, वेट करने का कोई फायदा नहीं है कि हम दिवाली का और रक्षाबंधन का इंतजार कर रहे हैं कोर्स को लेने के लिए, जब तक पेपर भी हो जाएगा, ऑफर का इंतजार कर रहे हैं। अब फायदा क्या, आप रिकॉर्डेड क्लासेस देख रहे हैं, जब आपको लाइव क्लासेस मिल रही है तो लाइव क्लासेस में आप स्टार्टिंग से स्टार्ट कर करके जितना बेहतर समझ सकते हैं। बीच में आप में से बहुत बच्चे बीच में आए थे, बट आपने क्या प्रॉब्लम को फेस किया वो आप भी जानते हैं। हाँ, तो नौ जनवरी को एग्जाम है ना, तो उसमें आपको एग्जाम के आसपास आपको थोड़ा सा मैं समय दूंगा ताकि आप अपने उसको पढ़ पाएं। हाँ, अच्छा आपने मुझे रिमाइंड करवाया। देखिए दो कोर्स है आपका, ध्यान से लीजिएगा कोर्स को, एक हिंदी है और एक आपका इंग्लिश है, ठीक है। तो कोर्स के ऊपर लिख दिया है इंग्लिश और हिंदी। इस बार पीछे बहुत प्रॉब्लम हुई थी हिंदी मीडियम वाले बच्चों को, उस बात को मैंने बिल्कुल तवज्जो दी है, इसलिए मैंने हिंदी मीडियम का एक अलग कोर्स बना दिया है। तो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट हिंदी मीडियम में लेंगे और इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे इंग्लिश मीडियम में अपना कोर्सेज को लेंगे, ताकि कंटेंट का इश्यू आया था, समझने का इश्यू आया था।
नहीं डियर, अब आफ्टर एग्जाम नहीं कर सकते, आफ्टर एग्जाम ट्रैफिक इतना और हो जाता है, मैनेजमेंट इस बात को मानता नहीं है। आप अभी अपने कोर्सेज को ले लीजिए, क्लासेस आपके पास में रहेगा, एक घंटा निकाल के देख लीजिएगा। अभी एक घंटा चालीस मिनट की क्लासेस होंगी, पैंतीस मिनट की क्लासेस होंगी, उसको देखते रहिएगा। अभी सिलेबस स्टार्ट करना बहुत जरूरी है टाइम पर। अभी ऑल्टरनेट क्लासेस चलेंगी आपके। एग्जाम से तीन चार दिन पहले का मैं आपको दूंगा, चार पांच दिन पहले दे दूंगा मैं आपको कि आप जो है अपने एग्जाम के ऊपर फोकस कर लीजिए। कार्तिक, हाँ गवर्नमेंट की क्लासेस रेगुलर होंगी, गवर्नमेंट की क्लासेस वो रेगुलर होती हैं, वीक में सिक्स डेज क्लासेस होती हैं वो आपकी। अब तो वो दो घंटे होंगे डेली, क्योंकि एग्जाम्स आ रहे हैं सीएचएसएल वगैरह के। Himanshu ji, you are most welcome, thank you, thank you so much. Classes timing क्या है? पेड कोर्सेज में टाइम अभी आपके पास में जो है टाइम टेबल वो है वो आपका अभी लग जाएगा macro economics का। क्लियर है जी? अब किसी स्टूडेंट को डाउट है, मैं टाइम टेबल आपको बता देता हूं अपने बैचेस का। इस बार देखिएगा, मैं टाइम टेबल आपको बता रहा हूं। macro economics का टाइम टेबल आपका एम डब्ल्यू एफ है और शाम को फाइव टू सिक्स है, इवनिंग में पांच से छह है। M W F five to six paid course के जो टाइमिंग है, टाइम आपका है एम डब्ल्यू एफ आप फाइव टू सिक्स ने आप ये मान के चलिए आपका five fifteen to six fifteen P M, ये टाइमिंग रखा है अभी फिलहाल आपके लिए, जो कि कंफर्ट रहने वाला है एम डब्ल्यू एफ। और आपको सारे टाइम टेबल आपको आ, कर दिए हैं। जीएसटी के जो टाइम टेबल है वो सात से आठ आपका रखा गया है और आपके पास में मैनेजमेंट अकाउंट का टीटीएस में रखा गया आपका सात से आठ, सिक्स सेमेस्टर, ठीक है, मैनेजमेंट अकाउंट का टीटीएस सात से आठ और macro economics का आपके पास में टाइम टेबल रखा गया है फाइव टू सिक्स। ये अच्छा मौका है, शुरू से तैयारी कर रहे हो आप लोग, कम से कम आप जो है एटी फाइव परसेंट स्कोर कर लो, जिससे कि आपकी परसेंटेज इंप्रूव हो जाए ग्रेजुएशन के अंदर।
अगर आप में से मैक्सिमम बच्चे मॉर्निंग का, देखिए टाइम टेबल फ्लक्चुएट होगा, ऐसी बात नहीं है। आप में से मैक्सिमम स्टूडेंट, मैं रेगुलर कॉलेज की वजह से मैंने टाइम टेबल ऊपर रखा हुआ है, लेकिन आप में से जो है आ, सभी बच्चे अगर एग्री, मैक्सिमम बच्चे अगर मॉर्निंग के लिए एग्री हो जाते हैं तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है मॉर्निंग में पढ़ाने में। फ्रेंड्स को ज्वाइन करवाने पे ट्वेंटी परसेंट शायद रेफरल चल रहा है कि अगर आप किसी फ्रेंड्स को ज्वाइन करवाते हैं तो आपकी हमारी टीम में जिसका भी नंबर है, जिसका भी कॉन्टैक्ट है, जिससे आप बात करते हैं, जिससे आपकी बात हुई है या जिससे आपकी बात होती है, तो वहां पर आप अपने फ्रेंड को जुड़वाते हैं तो आपके जो है ट्वेंटी परसेंट आपको जो है जो कोर्सेज वो लेंगे तो वो ट्वेंटी परसेंट उनको मिलेगा। लेकिन वो स्टूडेंट वो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट नहीं होने चाहिए, वो नए स्टूडेंट होने चाहिए। फिलहाल तो मैं नेक्स्ट क्लास वेडनेसडे को शाम को छह बजे लेकर के आ रहा हूं आपके सामने macro economics की। क्लियर है? और कोई डाउट है तो प्लीज आप पूछिए।